नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हुए हैं बड़ी अपडेट के साथ लाखों कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि एक बार फिर कर्मचारियों की पुरानी पेंशन योजना लागू हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताएँगे। जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल पर फ़र्स्ट टाइम विज़िट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और पेंशनर से संबंधित न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच सके। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सीएम अशोक गहलोत ने कहा है कि प्रदेश में पुरानी पेंशन योजना फिर से लागू होगी। एक जनवरी 2004 के बाद नियुक्तियों का जो इसका लाभ है वही लाभ दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। ये जो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बजट पेश करते हुए बड़ी घोषणा की है। सीएम अशोक गहलोत ने कर्मचारी के वेतन कटौती का 2017 का फैसला वापस लिया है और इस पर सरकार 1000 करोड़ का भार आएगा। इसके अलावा प्रदेश में पुरानी पेंशन योजना फिर से लागू होगी। एक जनवरी 2004 के बाद नियुक्ति को भी इसका लाभ मिलेगा। दोस्तों, ये जो ये बड़ा ऐलान है उसमें गहलोत जी ने कहा है कि हम सभी जानते हैं कि सरकारी सेवाओं से जुड़े कर्मचारी भविष्य के प्रति सुरक्षित महसूस करें, तभी वे सेवा काल में सुशासन के लिए अपना अमूल्य योगदान दे सकते हैं। अतः एक जनवरी 2004 और इसके पश्चात नियुक्त हुए संसद जो कार्मिक हैं उनके मैं आगामी वर्ष से पूर्व पेंशन योजना लागू देने की घोषणा करता हूँ। नई पेंशन और पुरानी पेंशन जो स्कीम में जो अंतर है वो हम आपको बताते हैं। सबसे पहले जो पुरानी पेंशन स्कीम है, जीपीएफ की सुविधा होती है, पेंशन के लिए वेतन से कटौती नहीं होती। रिटायरमेंट पर निश्चित पेंशन यानी कि अंतिम वेतन का 50 परसेंट गारंटी पुरानी पेंशन सरकार देती है। रिटायरमेंट पर ग्रेजुएटी जिसमें अंतिम वेतन के अनुसार 16.5 माह का वेतन, सेवा काल में मृत्यु पर डेड जो ग्रेजुएटी की सुविधा जो सातवां वेतन आयोग ने 10 लाख से बढ़ाकर 20 लाख रुपए कर दी गई है। सेवा काल में मृत्यु होने पर आश्रित को पारिवारिक पेंशन एवं नौकरी, हर छः माह बाद महँगाई भत्ता, जीपीएफ से लोन लेने की सुविधा, जीपीएफ निवासी जो रिटायरमेंट के समय पर कोई आयकर नहीं है। रिटायरमेंट के बाद मेडिकल भत्ता, रिटायरमेंट के बाद मेडिकल बिलों की प्रतिपूर्ति। और दोस्तों, अब हम बात करते हैं नए पेंशन स्कीम की। जीएफ की सुविधा नहीं है, वेतन से प्रति माह दस फीसदी कटौती होगी, निश्चित वेतन की गारंटी नहीं, यह पूरी तरह शेयर बाजार व बीमा कंपनियों पर निर्भर होती है। नई पेंशन बीमा कंपनी देगी, यदि कोई समस्या आती है तो बीमा कंपनी से ही लड़ना होगा। रिटायरमेंट के बाद मेडिकल भत्ता बंद, मेडिकल बिलों की प्रतिपूर्ति नहीं होगी, पारिवारिक पेंशन खत्म, लोन की कोई सुविधा नहीं।
जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। विशेष परिस्थितियों में जटिल प्रक्रियाओं के बाद केवल तीन बार रिफंडेबल लिया जा सकता है। रिटायरमेंट पर अंशदान की जो चालीस फ़ीसदी राशि वापस मिलेगी, उस पर आयकर लगेगा। नई पेंशन स्कीम पूरी तरह शेयर बाज़ार पर आधारित जो जोखिमपूर्ण है। महँगाई भत्ता और वेतन आयोग का कोई भी लाभ नहीं मिलेगा। दोस्तों, स्वास्थ्य सेवाओं को ध्यान में रखकर बजट में स्वास्थ्य सेवाओं को भी ध्यान में रखा गया है। आने वाले साल में 18 जिलों में नई नर्सिंग कॉलेज खुलेंगे, सात जिलों में नर्सिंग कॉलेज का काम चल रहा है। इस तरह के जो बताया जा रहा है कि इसके साथ साथ दोस्तों जो चिरजीव योजना के तहत होने वाली बीमारियों का दायरा बढ़ने पर आम जनता के लिए राहत प्रदान करते हुए पाँच लाख रुपए से बढ़ाकर दस लाख रुपए की घोषणा की है। बहुत ही अच्छा काम किया है दोस्तों हमारे जितने कर्मचारी हैं, पेंशनर हैं उनके लिए। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे जल्द बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप सभी को हमारी ओर से जय हिंद, जय जवान, जय किसान।